चिल्ड्रन, हमारे आज का जो वीडियो होगा उसका मेन कंसेप्ट है फ्लक्स। लेकिन इलेक्ट्रिक फ्लक्स पढ़ने से पहले हमें कुछ बेसिक चीजें जाननी होंगी। तो सबसे पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जानते हैं। तो जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है फ्लक्स समझने से पहले वो ये है कि एरिया एक वेक्टर क्वांटिटी होता है। जी हाँ, आपने सही सुना, एरिया एक वेक्टर क्वांटिटी होता है। तो जैसे ही बच्चे ये सुनते हैं एरिया एक वेक्टर क्वांटिटी होता है, वो तुरंत एक क्वेश्चन करता है, अगर एरिया एक वेक्टर है तो उसका डायरेक्शन क्या है? क्योंकि हर वेक्टर का कोई ना कोई डायरेक्शन तो होता ही है। तो अगर एरिया एक वेक्टर है तो उसका डायरेक्शन क्या लिया जाए? तो इसका आंसर है चिल्ड्रन, एरिया का जो डायरेक्शन होता है वो सरफेस के परपेंडिकुलर होता है। तो आपके सामने ये जो एरिया दिख रहा है, ये, ये जो एरिया है ये एक सरफेस है एक्चुअली। इस सरफेस का जो एरिया है, इस एरिया का डायरेक्शन इस सरफेस के परपेंडिकुलर लिया जाएगा। तो ये है आपके सामने एरिया, इसका डायरेक्शन मैं इस तरह से, इस तरह से लूँगा इसका डायरेक्शन। तो ये है इस एरिया का direction. The direction of this area is perpendicular to its surface. तो चिल्ड्रन, मान लेते हैं ये है सरफेस, यानी कि इसका कुछ तो एरिया होगा। इसका जो एरिया का डायरेक्शन है वो इस सरफेस के परपेंडिकुलर माना जाएगा। सो दिस, ये 90 degree, this is the direction of area of this surface. अब यहाँ पे एक डाउट और आता है, वो डाउट ये होता है कि मैं डायरेक्शन को यहाँ ही क्यों लूँ, मैं परपेंडिकुलर पीछे की तरफ भी तो बना सकता हूँ। तो चिल्ड्रन, अगर आप पीछे की तरफ परपेंडिकुलर बनाओगे तो वो भी एक वैलिड डायरेक्शन माना जाएगा। तो depending upon the situation, situation के हिसाब से आप इस सरफेस का एरिया ये भी ले सकते हो, ये भी ले सकते हो। हाँ, दोनों डायरेक्शन एक साथ मत ले लेना, मतलब एक ही सिचुएशन में डायरेक्शन ये भी है ये भी है, ऐसा नहीं होता। In a given particular situation you can take either this as the area of this surface और this as the area of surface. दोनों नहीं होंगे डायरेक्शन ऑफ एरिया। तो वो सिचुएशन पे डिपेंड करता है, it all depends on the situation, आपको ये डायरेक्शन लेना है या ये डायरेक्शन लेना है। तो जब हम मैग्नेटिक, अ, फ्लक्स वगैरह पढ़ते हैं तब हमें क्लियर होता है कि ये डायरेक्शन लेना है या ये डायरेक्शन लेना है। फिलहाल के लिए आप बस इतना समझ लो कि एरिया एक वेक्टर है, और अगर ये सरफेस है तो इसका जो एरिया होगा उसका डायरेक्शन होगा वो इस सरफेस के परपेंडिकुलर अंदर बाहर भी हो सकता है और परपेंडिकुलर अंदर भी लिया जा सकता है। This the, the direction of this area can be taken like this outward और it can be taken like this inward depending on the situation. लेकिन चिल्ड्रन एक इंपॉर्टेंट रूल है, अगर बहुत सारे एरियाज मिलके एक क्लोज्ड स्पेस बना लें, जैसे कि ये क्यूब, यहां पे छह एरियाज हैं, ये नीचे वाला एरिया, ये दूसरा एरिया, ये ऊपर वाला तीसरा, चौथा, पांचवा, ये फ्रंट फेस पांचवा और ये पीछे छठवां एरिया। Here there are six areas. सबको पता है क्यूब के छह, छह फेस होते हैं और ये छह फेसेस, ये छह एरियाज एक बंद जगह बना रहे हैं जिसे हम क्यूब कहते हैं। So this is an enclosed space. ये सारे एरियाज मिलके एक क्लोज डब्बा बना रहे हैं। तो इस केस में एरिया हमेशा बाहर की तरफ लेना होता है। मतलब अगर मैं इस एरिया को कंसिडर करूं, इस सरफेस को कंसिडर करूं, तो इसका एरिया मैं अंदर की तरफ नहीं लूंगा, इसका एरिया होगा परपेंडिकुलरली आउटवर्ड। तो ये जो फेस दिख रहा है आपको, इस फेस का जो एरिया है, उस एरिया का जो डायरेक्शन है वो परपेंडिकुलरली आउटवर्ड। सिमिलरली ये जो ऊपर का फेस है, इसका एरिया भी परपेंडिकुलरली आउटवर्ड ही लिया जाएगा। तो एनक्लोज्ड स्पेस में एरिया को परपेंडिकुलर लेते हैं लेकिन आउटवर्ड लेते हैं। सिमिलरली ये भी एक है एरिया, ये परपेंडिकुलरली आउटवर्ड, तो अंदर की तरफ नहीं बनाना है, परपेंडिकुलरली आउटवर्ड। अब ये फ्रंट फेस देखो, फ्रंट फेस का एरिया परपेंडिकुलरली आउटवर्ड और बैक फेस का एरिया परपेंडिकुलरली उस तरफ आउटवर्ड होगा। तो चिल्ड्रन क्या सीखने को मिला? What are, what is the important fact? The important fact is that area is a vector, its direction is perpendicular to its surface, and if the areas make an enclosed space, the direction is outside that enclosed space. तो अब हम इलेक्ट्रिक फ्लक्स हम समझ, समझ सकते हैं। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है? सबसे पहले ये फ्लक्स वर्ड समझते हैं। अगर कोई भी चीज किसी भी एरिया को क्रॉस कर दे तो हम कहेंगे फ्लक्स है। एग्जाम्पल देता हूं। सपोज ये एक एरिया है, okay, this is an area made by my, uh, thumb and my, uh, index finger. अगर इस एरिया को ये पेन क्रॉस कर जाए, देखो ये पेन है, इस एरिया को क्रॉस कर गया, तो मैं कहूंगा इस एरिया में पेन का फ्लक्स है। तो फ्लक्स का मतलब अगर किसी एरिया को कोई चीज क्रॉस कर जाए तो हम कहते हैं फ्लक्स एग्जिस्ट करता है। अब ये एरिया है, अब मैं इसके ऊपर फूंक मारूंगा, तो हवा इस एरिया को क्रॉस कर रही है, तो मैं कहूँगा इस एरिया के पास एयर फ्लक्स है। अगर मैं यहाँ से पानी डाल दूँ और पानी इसको क्रॉस करे तो मैं कहूँगा इस एरिया के पास वाटर फ्लक्स है। तो फ्लक्स क्या होता है? अगर कोई भी चीज किसी एरिया को क्रॉस करे तो हम कहेंगे कि उस एरिया के पास फ्लक्स है। हवा क्रॉस कर रही है तो एयर फ्लक्स, पानी क्रॉस कर रही है तो वाटर फ्लक्स, अगर पेन क्रॉस कर रहा है तो पेन का फ्लक्स। Now children एक और एग्जांपल देखो। सपोज एक क्लासरूम है, क्लासरूम में ऑफकोर्स दरवाजा तो होगा ही, और सपोज स्टूडेंट्स उस दरवाजे को पार करके क्लासरूम के अंदर आ रहे हैं, तो मैं कहूँगा स्टूडेंट्स का इनवर्ड फ्लक्स है उस दरवाजे के थ्रू। और अगर स्टूडेंट्स उस दरवाजे से बाहर जा रहे हैं तो मैं कहूँगा स्टूडेंट्स का आउटवर्ड फ्लक्स है उस दरवाजे के थ्रू। तो मुझे तो are you clear what is flux? जब किसी एरिया से कोई चीज अंदर जाती है या उसी एरिया से बाहर आती है तब उसे फ्लक्स कहेंगे। Now children एक और सिचुएशन देखो। ये है एरिया और ये पेन लिया मैंने और इस पेन को इस तरह से आर पार कर दिया। इसे फ्लक्स नहीं कहेंगे, this is zero flux. Why? क्योंकि पेन इसको छू कर निकल गया। ये देखो इस तरह से निकल गया, पेन ने इसे क्रॉस नहीं किया। अगर आप क्रॉस नहीं करोगे एरिया को, अगर एरिया के अंदर घुसोगे नहीं या एरिया से बाहर नहीं निकलोगे तो फ्लक्स नहीं होता। सो this is flux. देखो एरिया के अंदर घुस गया, ये फ्लक्स है। एरिया के अंदर अगर घुस जाता है तो फ्लक्स है। एरिया को ऐसा छू के निकल जाता है तो ये फ्लक्स नहीं है। This is not flux, this is flux. तो फ्लक्स में एरिया को क्रॉस करना जरूरी है। So what is electric flux? तो अब आप, अब आप खुद बता सकते हो इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या है। अगर किसी एरिया से इलेक्ट्रिक फील्ड घुस गया तो हम कहेंगे इलेक्ट्रिक फ्लक्स है। तो क्या ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स है? मान लेते हैं ये एरिया है और ये इलेक्ट्रिक फील्ड है। ये इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरह से अंदर घुस रहा है, क्या ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स है? बिल्कुल है। अब मान लेते हैं ये एरिया है और इलेक्ट्रिक फ्लक्स ऐसा इसे टच करके जा रहा है, क्या ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स है? नहीं, ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स नहीं है। फ्लक्स के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड को इसके अंदर घुसना पड़ेगा, इसको क्रॉस करना पड़ेगा, तब जाके इलेक्ट्रिक फ्लक्स होगा। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या है चिल्ड्रन? इलेक्ट्रिक फ्लक्स है अगर किसी एरिया की, अगर किसी एरिया को इलेक्ट्रिक फील्ड क्रॉस कर जाए तो हम कहेंगे उस एरिया के पास इलेक्ट्रिक फ्लक्स है। तो ये तो हो गया इसका लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग। अब इसका मैथमेटिकल डेफिनेशन देखते हैं। Now children ये सिचुएशन देखो, हमारे पास एक एरिया है, तो this is the area that we have, और इस एरिया से इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्रॉस हो रहा है, electric field, sorry, electric field cross हो रहा है, इस तरह से इलेक्ट्रिक फील्ड क्रॉस हो रहा है। चलिए इलेक्ट्रिक फ्लक्स को हम लोग फाई से डिनोट करेंगे, इस सिंबल का नाम फाई होता है, तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स को हम फाई से डिनोट कर रहे हैं। तो हमारे पास एक एरिया है ए, उसमें से इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्रॉस हो रहा है, तो फ्लक्स तो है इसके पास, इस एरिया के पास इलेक्ट्रिक फ्लक्स तो है। ये जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स होगा it will be directly proportional to electric field. अगर थोड़ा सा इलेक्ट्रिक फील्ड एरिया को क्रॉस कर रहा है, हम कहेंगे थोड़ा सा फ्लक्स है। अगर बहुत सारा इलेक्ट्रिक फील्ड इस एरिया को क्रॉस कर रहा है, हम कहेंगे बहुत बड़ा फ्लक्स है। तो जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स है वो इलेक्ट्रिक फील्ड के प्रपोर्शन में है, कॉमन सेंस। अगर किसी क्लासरूम के दरवाजे से एक वक्त पे एक ही स्टूडेंट अंदर आ रहा है तो हम कहेंगे कम फ्लक्स है। अगर उस क्लासरूम के दरवाजे से एक वक्त पे दस स्टूडेंट अंदर घुस गए तो हम कहेंगे भाई इन स्टूडेंट्स का फ्लक्स तो बहुत ही ज्यादा है। तो ये तो कॉमन सेंस है, जितना ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर घुसेगा उतना बड़ा फ्लक्स बनेगा। दूसरी बात, सपोज ये इलेक्ट्रिक फील्ड हर जगह है इस तरीके से। Now children, ये जो फ्लक्स है ये एरिया के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शन में है, यानी कि अगर मैं इसका एरिया बढ़ा दूं, इस चीज का एरिया बढ़ा दूं, ये देखो मैंने एरिया बढ़ा दिया, तो एरिया बढ़ाने की वजह से क्या हुआ, बड़े एरिया से ज्यादा फ्लक्स, ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड पास हो सकता है। इसको आप ऐसा समझो, अगर आप क्लासरूम के गेट को तोड़कर बड़ा बना दो तो आप ज्यादा स्टूडेंट्स अंदर घुस पाएंगे, स्टूडेंट्स का फ्लक्स बढ़ जाएगा। तो जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स है वो एरिया पे भी डिपेंड करता है। और तीसरी चीज जिस पे इलेक्ट्रिक फ्लक्स डिपेंड, डिपेंड करता है, बहुत ध्यान से देखो चिल्ड्रन, मान लेते हैं ये है हमारा area, be, be very attentive now. मान लेते हैं कि ये है हमारा सरफेस, तो दिस इज द सरफेस, और इलेक्ट्रिक फील्ड इस सरफेस को क्रॉस करके ऐसे इस तरफ, इस तरफ आ रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे सरफेस को यहां से नीचे से क्रॉस करके फाड़ वाड़ के यहां से ऐसा ऊपर की तरफ आ रहा है। Now children, क्या ये फ्लक्स है? बिल्कुल ये फ्लक्स है, क्योंकि इस एरिया को क्रॉस करके, इस एरिया को इस तरह से क्रॉस करके इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर आ रहा है। तो यह है एरिया, इस एरिया को क्रॉस करके बाहर आ रहा है। तो क्या ये फ्लक्स है? बिल्कुल ये फ्लक्स है। अब बहुत ध्यान से बताओ मुझे, अगर ये सरफेस है, if this is the surface, इलेक्ट्रिक फील्ड अगर इस तरह से बाहर आ रहा है तो इस सरफेस के एरिया में और इलेक्ट्रिक फील्ड में कितना एंगल है? बहुत ही ध्यान से सोच के बताओ। तो चिल्ड्रन, एंगल है जीरो डिग्री। अगर आपने 90 डिग्री कहा है तो आप फंस गए। क्यों फंसे? लेट मी टेल यू क्यों एंगल जीरो है, क्यों एंगल 90 नहीं है, लेट अस सी। तो चिल्ड्रन, ये है सरफेस। किसी भी सरफेस का एरिया उस सरफेस के परपेंडिकुलर होता है। तो अगर ये सरफेस है तो उसका एरिया ये है, करेक्ट ना? अगर ये सरफेस है तो एरिया इसे माना जाएगा। और इलेक्ट्रिक फील्ड भी कुछ ऐसे ही घुस रहा है, करेक्ट? इलेक्ट्रिक फील्ड भी कुछ ऐसे ही घुसा। तो अब एरिया और इलेक्ट्रिक फील्ड का एंगल कितना है? जीरो। ये देखो, दोनों के बीच का एंगल जीरो है। तो एक बार फिर से, सपोज ये सरफेस है तो सरफेस का एरिया उसके परपेंडिकुलर माना जाता है, तो यह है एरिया। और इलेक्ट्रिक फील्ड भी कुछ इस तरीके से घुस रहा है, तो कितना एंगल है एरिया और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में? जीरो। तो अब मैं क्या लिख सकता हूं? If theta is angle between area and electric field and theta is zero, then full flux exists. तो एक बार फिर से, यह है हमारा सरफेस, ये है सरफेस की एरिया का डायरेक्शन, ये है हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड, दोनों के बीच का जो एंगल है वो जीरो है। एंगल जीरो है तो फुल फ्लक्स है। तो अगर angle between area and electric field, uh, if theta is the angle between area and electric field और थीटा की वैल्यू अगर जीरो हो जाए तो फुल फ्लक्स होगा। अब चिल्ड्रन ये बताओ, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा जा रहा है इस तरीके से तो फ्लक्स है क्या? इस एरिया को क्रॉस किया क्या? नहीं ना, फ्लक्स नहीं है। अच्छा बताओ, अब इसका जो एरिया होगा, इसका एरिया, इस सरफेस का एरिया और ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है इसके बीच में कितना एंगल है? तो चिल्ड्रन आंसर है 90 डिग्री, क्योंकि ये सरफेस है, सरफेस का एरिया ये होगा, this is the area of surface, और ये है इलेक्ट्रिक फील्ड। देखो ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, इस तरीके से। कितना एंगल है दोनों के बीच में? देखो जरा कितना एंगल है, 90 डिग्री। तो जब ये एंगल 90 डिग्री हो जाता है, एरिया, मैं सरफेस की बात नहीं कर रहा हूँ, सरफेस के एरिया और इलेक्ट्रिक फील्ड में जब 90 डिग्री हो जाता है तब फ्लक्स जीरो हो जाता है। If theta is 90 degree, no flux exists. तो अब आप बताओ, ऐसी कौन सी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो है, ऐसी कौन सी चीज है ट्रिग्नोमेट्री में जो जीरो डिग्री पे फुल हो जाती है और 90 डिग्री पे जीरो हो जाती है? ये लिखा ना, जीरो, जब एंगल जीरो है तो फ्लक्स फुल है, जब एंगल 90 है तो फ्लक्स जीरो है। ऐसी कौन सी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है जो जीरो डिग्री पे तो फुल होती है और 90 डिग्री पे जीरो हो जाती है? वो ट्रिग्नोमेट्रिक क्वांटिटी है कॉस थीटा। तो यानी कि जो फ्लक्स है वो कॉस थीटा पे भी डिपेंड कर रहा है। यहाँ थीटा क्या है? Theta is the angle between area का डायरेक्शन एंड इलेक्ट्रिक फील्ड। एक बार फिर से लिख देता हूँ, theta is angle between area का डायरेक्शन एंड इलेक्ट्रिक फील्ड। तो चिल्ड्रन, जो फ्लक्स है वो इलेक्ट्रिक फील्ड पे भी डिपेंड करता है, एरिया पे भी डिपेंड करता है और एंगल पे भी डिपेंड करता है। तो अब तीनों को मैं एक साथ कंबाइन करके फॉर्मूला लिख सकता हूँ that the flux is E A cos theta. ये है इलेक्ट्रिक फ्लक्स का formula. Now children, electric field एक वेक्टर है, एरिया एक वेक्टर है, दो वेक्टर मल्टीप्लाई हो रहे हैं, साथ में कॉस थीटा भी है। कहाँ पढ़ा है ये हमने? Dot product, A bar dot B bar is A B cos theta, याद आया? तो यहाँ पे ई ए कॉस थीटा आ रहा है, मतलब पक्का डॉट प्रोडक्ट हुआ होगा इन दोनों वेक्टर का। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूँ, the electric flux is the dot product of electric field and area vector. तो इस तरह से लिखा जा सकता है, the electric flux is the dot product of electric field and area vector. तो चिल्ड्रन, यहाँ से एक और बात क्लियर हो गई, जो फ्लक्स है वो एक स्केलर है, क्योंकि डॉट प्रोडक्ट के बाद जो रिजल्ट होता है वो स्केलर होता है। The flux is a scalar quantity. एक और चीज चिल्ड्रन, इस फ्लक्स की यूनिट क्या हो जाएगी? इलेक्ट्रिक फील्ड होता है न्यूटन पर कूलम और एरिया होता है मीटर स्क्वायर। तो इसकी यूनिट हो गई न्यूटन मीटर स्क्वायर पर, पर कूलम। तो this is what is electric flux. तो चिल्ड्रन, हम लोग अब क्वेश्चन देखते हैं इलेक्ट्रिक फ्लक्स पे। तो ये एक स्क्वायर प्लेट है और स्क्वायर प्लेट के पास इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ इस तरीके से आ रहा है। तो this is the electric field. आपको बताना है टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना है। तो मैं फॉर्मूला तो पता ही है, the electric flux is given by electric field into area into cos theta. जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो 10 दिया है। स्क्वायर का एरिया क्या होता है? Length into breadth, 2 into 2 4। अब कॉस थीटा अगर आपने कॉस 60 लिख दिया तो क्वेश्चन रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि समझो, समझो ये थीटा क्या है। थीटा है angle between area and electric field. समझो एरिया क्या है, थीटा क्या है। Theta is not angle between surface and electric field. यहां पे 60 degree is the angle between surface and electric field. नहीं, ये नहीं चलेगा। तो सबसे पहले मुझे इस प्लेट का एरिया बनाना पड़ेगा। तो मान लेता हूं कि इसका एरिया इस तरीके का है। ओके, एरिया प्लेट के परपेंडिकुलर होता है, तो मैं एरिया अपवर्ड भी ले सकता हूं, डाउनवर्ड भी ले सकता हूं, मेरी मर्जी, क्योंकि ये ओपन प्लेट है। तो मैं फिलहाल इसका एरिया डाउनवर्ड ले रहा हूं। यह है एरिया और यह है इलेक्ट्रिक फील्ड चिल्ड्रन। तो हमें इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया के बीच का एंगल चाहिए। अब ये एंगल 60 है तो ये एंगल 30 हो जाएगा, और अगर ये एंगल 30 है तो ये एंगल 30 हो जाएगा वर्टिकली अपोजिट। तो इन दोनों के बीच का एंगल 30 डिग्री है, तो यहां पे कॉस 30 हो जाएगा। कॉस 30 होता है रूट थ्री बाई टू, तो 20 root three newton per coulomb into metre square. This is the flux. तो हमेशा ध्यान रखना है, theta is not the angle between surface and electric field, it is the angle between area and electric field, area का direction and electric field. Now children, ये क्वेश्चन आपका फ्लक्स का कंसेप्ट और सुधारेगा। इस क्वेश्चन में क्यूब है और इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ इस तरीके का है, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है। आपको इस पूरे के पूरे क्यूब का फ्लक्स निकालना है। तो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है इस तरीके का और ये क्यूब को क्रॉस कर रहा है। तो चिल्ड्रन, इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको थ्री डी इमेजिनेशन लगेगा, तो मैं आपकी मदद करता हूं थ्री डी इमेजिनेशन में। तो चिल्ड्रन ये देखो, ये एक, इसे क्यूब मान लेते हैं, क्यूब तो है नहीं पर मान लेते हैं, मानने में क्या जाता है। तो ये एक, अ, क्यूब टाइप चीज है, फिलहाल के लिए इसे क्यूब मानना ही पड़ेगा। तो इसको मैं यहां पे रख देता हूं।
और जो इलेक्ट्रिक फील्ड है क्वेश्चन में दिया है वो इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो चिल्ड्रन ध्यान से देखो, ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, और हाँ इसके छह फेस है, एक, नीचे वाला दो, तीन, चार, पाँच, छह। तो टोटल इसके छह फेस है। अब जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कुछ ऐसा है, this is the electric field, correct. अब ये जो ऊपर का फेस है, ये जो अपर फेस आप देख रहे हो, इसके पास कितना फ्लक्स है? अगर इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा है तो ये अपर फेस को क्रॉस नहीं कर रहा है, तो ये जो अपर फेस है इसका इलेक्ट्रिक फील्ड, सॉरी इसका इलेक्ट्रिक फ्लक्स जीरो है। तो ये जो अपर फेस है इसका इलेक्ट्रिक फ्लक्स जीरो है। अब चलिए उसी तरह से ये जो नीचे वाला फेस है, नीचे वाले फेस को भी ये टच करके जा रहा है, नीचे वाले फेस के अंदर नहीं घुस रहा है, आर पार नहीं हो रहा है, नीचे वाले फेस को भी इलेक्ट्रिक फील्ड टच करके जा रहा है इस तरह से, करेक्ट। तो नीचे वाले फेस का भी फ्लक्स जीरो है। अब इस साइड वाले फेस पे ध्यान देते हैं, तो इलेक्ट्रिक फील्ड इस साइड वाले फेस को टच करके जा रहा है, देखो क्रॉस नहीं कर रहा है, टच करके जा रहा है। तो इस फेस के पास भी कोई फ्लक्स नहीं है। अब इस फेस की बात करते हैं, इस साइड फेस की। तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इस साइड फेस को भी टच करके जा रहा है, ये देखो साइड फेस को ऐसा टच करके निकल गया। तो जो छह फेस है, छह में से चार फेस के पास तो फ्लक्स ही नहीं है। Out of six faces, four faces don't have flux. ऊपर का फेस, नीचे का फेस, ये वाले साइड का फेस और ये वाले साइड का फेस, इनके पास फ्लक्स ही नहीं है। लेकिन दो फेस हैं जिन्हें इलेक्ट्रिक फील्ड पेनिट्रेट कर रहा है, जिनके अंदर घुस रहा है। ये वाला फेस देखो, इलेक्ट्रिक फील्ड इसके अंदर घुस सकता है, घुस गया इसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड। तो ये वाले फेस के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड घुसा है, तो इसके अंदर फील्ड घुसा है और यहां से बाहर निकल रहा है। तो children, out of the six faces only this face and this face have electric field. यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड घुस रहा है और यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड निकल रहा है। तो चिल्ड्रन क्वेश्चन पे वापस आते हैं। ये हमारे पास छह फेस है, इनका नाम दे देता हूं मैं, A B C D E F G H. और मुझसे पूछा गया है फ्लक्स ऑफ क्यूब, तो मैं फ्लक्स ऑफ क्यूब को ऐसे लिख सकता हूं, flux of cube is flux of the face A E F D, ये नीचे वाला face, flux of A E F D plus flux of B G H C, ऊपर वाला फेस, Plus flux of B G E A, B G E A front face plus flux of C D F H, वो पीछे वाला back face, flux of D C H F, D C H F back face plus flux of B C D A left hand side वाला face plus flux of G H F E. तो अगर फ्लक्स ऑफ क्यूब पूछा है तो क्यूब के पास छह फेसेस है, तो छह फेसेस का मैंने total flux of cube is flux of each face ऐसा लिख दिया। Therefore the flux of entire cube will become, children अभी अभी हमने देखा कि जो फ्रंट फेस है इसके पास फ्लक्स नहीं है, बैक फेस के पास फ्लक्स नहीं है, अपर फेस के पास फ्लक्स नहीं है, लोअर फेस के पास फ्लक्स नहीं है, तो ये जो एक दो तीन चार हैं ये चारों हो जाएँगे जीरो। तो one two three four, all this four faces have total of zero flux. अब हम निकालेंगे flux of B C D A, ठीक है। तो ये है B C D A. Flux निकालते वक्त हमें पहले एरिया बनाना पड़ता है, तो बी सी डी ए का एरिया बाहर की तरफ होगा, एनक्लोज स्पेस का एरिया बाहर है, तो ये है एरिया, और इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, ये देखो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, तो एरिया और इलेक्ट्रिक फील्ड में कितना एंगल है, एक दूसरे के अपोजिट है, 180 डिग्री। तो what is the flux of B C D A? Electric field into area into cos of 180 plus अब D H F E, D H F E इस फेस के लिए निकालते हैं। तो सबसे पहले इस फेस का एरिया बनाता हूं मैं, इसका एरिया बनेगा यहां आउटसाइड, एनक्लोज स्पेस का एरिया हमेशा बाहर, तो ये हो गया एरिया और ये इलेक्ट्रिक फील्ड। कितना एंगल है दोनों में, यहां पे जीरो, तो प्लस अब इसका फ्लक्स होगा E A cos zero, cos one eighty होता है minus one, plus cos zero होता है वन, तो ये minus E A plus E A, so net answer is zero. तो घुमा फिरा के इतनी मेहनत करके आंसर आया जीरो। इस क्यूब के पास जीरो फ्लक्स है। अब सुनो इसका शॉर्टकट, जितने इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस यहां से अंदर घुसेंगे उतने ही इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस यहां से बाहर निकलेंगे। तो क्यूब को कितने इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन का फायदा हुआ?
जीरो। अगर एक दरवाजा है, एक स्टूडेंट अंदर आया और एक स्टूडेंट बाहर गया उस दरवाजे से, तो कितना फ्लक्स हुआ टोटल मिला के? जीरो। दस स्टूडेंट अंदर आए, दस स्टूडेंट बाहर गए, नेट फ्लक्स जीरो। तो यहाँ पे इस फेस से जितने अंदर घुस रहे हैं, इस फेस से उतने ही बाहर आ गए हैं। So the net flux is zero of the entire cube. तो पूरे क्यूब का मिला के नेट फ्लक्स जीरो हो गया है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो कुछ कुछ प्रीवियस क्वेश्चन की तरह ही है, लेकिन अब एक फर्क है। हमारे पास क्यूब है, इलेक्ट्रिक फील्ड फिर से आई कैप में ही है, मतलब इसी डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड, लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड अब कांस्टेंट नहीं है। Electric field depends on x, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड पोजीशन पे डिपेंड कर रहा है। और हमें इस क्यूब का फ्लक्स पूछा है, तो एक बार फिर से मैं नाम दे देता हूं, A B C D E F G H. और मुझे पता है छह में से चार फेस तो किसी काम के नहीं है। जो काम के फेस है वो है ये और ये, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड है वो यहां से घुस रहा है और यहां से निकल रहा है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो दो ही फेस है जो जिनको क्रॉस कर रहा है वो, एक ये और एक ये। बाकी दो फेसेस को तो बस वो टच करके निकल रहा है, उन्हें क्रॉस नहीं कर रहा, उनके अंदर घुस नहीं रहा है। तो अब मुझे पता है the flux of this cube is flux of A D C B plus flux of F E G H. So the flux of cube will become, पहले तो ए बी सी डी का एरिया बनाना पड़ेगा, यह है A B C D, area बनेगा इसके परपेंडिकुलर, तो ये बन गया एरिया। फिर ई एफ जी एच का भी एरिया बनाना पड़ेगा, यह है एरिया। तो अब एरिया और इलेक्ट्रिक फील्ड में यहां पे 180 का एंगल है, तो ये हो जाएगा electric field into area into cos 180 plus electric field into area into, यहां पे जो एंगल है वो जीरो है। Now children, now be careful, जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसकी वैल्यू एक्स है। अब इस प्लेट को देखो, ए डी सी बी ये कहां रखी है, इसके पास एक्स का क्या वैल्यू है? चिल्ड्रन ये रखी है वाई जेड प्लेन में, देखो ये वाई जेड प्लेन में है, इस, और ये ओरिजिन पे रखी है, देखो ओरिजिन पे रखी है ये, ये प्लेट ओरिजिन से स्टार्ट हो रही है और ये वाई जेड प्लेन में है। ये प्लेट एक्स एक्सिस में कितनी है? एक्स एक्सिस में है क्या ये प्लेट? इस प्लेट का एक्स एक्सिस क्या है? एक्स कोऑर्डिनेट क्या है इस पॉइंट का? जीरो। तो इस प्लेट के लिए जो एक्स की वैल्यू है वो जीरो है। तो जो प्लेट वन है उसमें जो इलेक्ट्रिक फील्ड है जिसकी वैल्यू एक्स है वो जीरो है। यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड है ही नहीं, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड तो एक्स एक्सिस पे डिपेंड करता है, और ये वाली जो प्लेट है वो एक्स एक्सिस पे नहीं है, वो वाई जेड प्लेन में है, इसीलिए इसका जो फ्लक्स है वो जीरो है। Plus electric field into A into cos zero, इसका वैल्यू निकालते हैं। अब इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक फील्ड तो एक्स होता है, इस प्लेट के लिए एक्स क्या है? ये प्लेट ओरिजिन से ए डिस्टेंस आगे है, ये देखो ए डिस्टेंस आगे है, ये वाली प्लेट ओरिजिन से ए डिस्टेंस आगे है एक्स एक्सिस में, तो ये इसका ये एक्स कोऑर्डिनेट क्या है? ए। इस पॉइंट के अगर मैं कोऑर्डिनेट निकालूं तो ये पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या होगा चिल्ड्रन? ए। तो इसका जो इलेक्ट्रिक फील्ड है जो एक्स है, एक्स कोऑर्डिनेट, इस प्लेट का जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो ए है, इंटू एरिया होता है ए स्क्वायर, कॉस जीरो होता है वन। तो चिल्ड्रन इस केस में आंसर आएगा A cube. So A cube is the flux of this cube. Very interesting alliteration हो गया ये तो। A cube is the flux of the cube. चलो कोई बात नहीं, repetition type, alliteration type. Okay, uh, so, uh, here we have, uh, zero x coordinate and here we have x coordinate as a. तो ये हो जाएगा फ्लक्स ऑफ द क्यूब। अगला क्वेश्चन चिल्ड्रन, एक प्लेट है, उसका एरिया दिया है फोर मीटर स्क्वायर और उसे वाई जेड प्लेन में रखा गया है, इलेक्ट्रिक फील्ड दिया है और आपको प्लेट का फ्लक्स बताना है। तो चिल्ड्रन इस क्वेश्चन को समझने से पहले आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज समझाता हूं। यह है एक्स एक्सिस, यह है वाई एक्सिस, तो जो ऊपर की तरफ होगा वो जेड एक्सिस होगा। तो we have X axis, Y axis and Z axis. तो चिल्ड्रन आप बताओ ये पेपर किस प्लेन में रखा है? ये पेपर रखा है एक्स वाई प्लेन में, एक्स वाई प्लेन में ये पेपर है। तो अगर पेपर एक्स वाई प्लेन में है, मुझे बताओ इसका एरिया किधर होगा? एरिया तो सरफेस के परपेंडिकुलर होता है। तो अगर पेपर एक्स वाई प्लेन में है तो उसका जो एरिया होगा वो जेड डायरेक्शन में होगा। एक बार फिर से, अगर ये पेपर एक्स वाई प्लेन में है तो एरिया तो परपेंडिकुलर होता है ना, तो एरिया कहां होगा? जेड में। तो हमारे पास जो एरिया है वो वाई जेड प्लेन में है, तो उसका डायरेक्शन क्या होगा? तो मैग्नीट्यूड तो एरिया का फोर है। अगर वाई जेड में है तो वाई जेड के परपेंडिकुलर कौन होता है? एक्स। एक्स को हम क्या लिखते हैं? आई कैप। तो ये इसका एरिया है। तो अगर एरिया एक्स वाई में होगा, सॉरी, अगर सरफेस एक्स वाई में होगा तो उसका एरिया जेड में होगा। अगर सरफेस वाई जेड में होगा तो उसका एरिया एक्स में होगा। अगर सरफेस एक्स जेड में होगा तो उसका एरिया वाई में होगा। तो यहाँ पे वाई जेड प्लेन में है सरफेस, तो एरिया एक्स एक्सेस में होगा, यानी आई कैप में। और इलेक्ट्रिक फील्ड तो हमें दिया ही है, four I cap plus two J cap plus three K cap. अब हमें फ्लक्स का ये फॉर्मूला यूज करना है, flux is dot product of electric field and area. Dot product में आई को आई के साथ, जे को जे के साथ और के को के के साथ मल्टीप्लाई करते हैं। तो आई को आई के साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो फोर फोर जा सिक्सटीन, खत्म। This is the flux. J तो है ही नहीं, के तो है ही नहीं, तो वो तो डॉट प्रोडक्ट में आएंगे ही नहीं। बस फोर फोर जा सिक्सटीन करना था, काम खत्म। Next question is very interesting. एक हेमिस्फीयर है, उसका रेडियस है आर, और एक इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ इस तरह से उसे क्रॉस कर रहा है। हमें फ्लक्स निकालना है कर्व्ड सरफेस का। इस कर्व्ड सरफेस के पास कितना फ्लक्स है? तो चिल्ड्रन, सबसे पहले ये क्वेश्चन बहुत इजी भी है और बहुत डिफिकल्ट भी है। तो सबसे पहले मैं आपको इसका डिफिकल्टी बताता हूं। ये है कर्व्ड सरफेस और ये है इलेक्ट्रिक फील्ड। तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ये कर्व्ड सरफेस के साथ अलग-अलग एंगल्स बना रहा है। यहाँ एंगल अलग है, यहाँ एंगल अलग है, यहाँ पे एंगल 90 डिग्री है। यहाँ अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड बनाऊं तो यहाँ कुछ अलग एंगल आएगा, यहाँ अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड बनाऊं तो यहाँ कुछ अलग एंगल आएगा। तो जो थीटा है वो वेरिएबल है, और जब थीटा वेरिएबल हो जाता है, जब कोई भी चीज वेरिएबल हो जाती है किसी भी फॉर्मूले की, इंटीग्रेशन घुस जाता है। तो ये तो है डिफिकल्ट पार्ट। अब इजी पार्ट बताता हूं। चिल्ड्रन, अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे तो ये क्वेश्चन बहुत इजी है। रीजन, जितना इलेक्ट्रिक फील्ड इस नीचे के सरफेस को क्रॉस कर रहा है, जितना इलेक्ट्रिक फील्ड इस सर्कल को क्रॉस कर रहा है, उतना ही इलेक्ट्रिक फील्ड इस कर्व को भी क्रॉस कर रहा है। The electric field crossing this bottom circle, देखो ना, जितने लाइंस इस नीचे के सर्कल को क्रॉस कर रहे हैं, वही लाइन ऊपर के कर्व को भी क्रॉस कर रहे हैं। तो शॉर्टकट ये है इसका कि the flux of the circle, ये नीचे का जो फ्लक्स है वही फ्लक्स होगा कर्व्ड सरफेस का।
क्यों भाई? क्योंकि जितने लाइंस इस एरिया को क्रॉस कर रहे हैं वही लाइन इस कर्व्ड सरफेस को क्रॉस कर रहे हैं। तो फ्लक्स ऑफ सर्कल निकालना तो बहुत आसान है, क्योंकि देखो यहाँ पे सारे एंगल 90 डिग्री हैं। तो फ्लक्स ऑफ सर्कल, सर्कल क्या हो जाएगा? E A cos, cos 90, cos 90, cos 90 नहीं, कॉस 0, कॉस 0 भी ले सकते हो इसको, कॉस 180 भी ले सकते हो। मैं कॉस 180 ले रहा हूं। 180 क्यों सर? इधर तो 90 डिग्री है, 180 क्यों? 180 इसीलिए क्योंकि अगर ये एरिया है, सॉरी अगर ये सरफेस है तो उसका डायरेक्शन हमें कुछ ऐसा लेना पड़ेगा। तो एरिया इधर है, एरिया और इलेक्ट्रिक फील्ड में कितना एंगल है? 180। This is the flux of curved surface. और मैं दोनों तरफ मैग्नीट्यूड डाल देता हूं, नहीं तो आंसर नेगेटिव आ जाएगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड है ई और एरिया कितना होता है सर्कल का? Pi r square. Cos 180 minus 1 है। This should also be the flux of curved surface. Now children, थोड़ी सी गलती हो जाएगी अगर मैं आपको और डिटेल ना बताऊं तो। चिल्ड्रन, सर्कल का जो फ्लक्स आया है वो नेगेटिव आया है। नेगेटिव क्यों आया है? क्योंकि सर्कल से इलेक्ट्रिक फील्ड एंटर कर रहा है। हम एंटरिंग फ्लक्स को नेगेटिव मानेंगे, ओके? एंटरिंग फ्लक्स को नेगेटिव मानेंगे। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड एंटर कर रहा होगा और एरिया इस तरफ होगा। लेकिन चिल्ड्रन, अगर आप इस कर्व्ड सरफेस को देखो तो यहां से जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो बाहर जा रहा है। तो जो फाइनल आंसर होगा उसमें नेगेटिव आंसर मत डालना। कर्व्ड सरफेस से फ्लक्स बाहर की तरफ है, तो फाइनल में आप ये लिखना, the flux of curved surface is plus E into pi r square. तो याद रखना, जो एंटरिंग फ्लक्स होता है वो नेगेटिव होता है और जो लीविंग फ्लक्स होता है उसे पॉजिटिव लिखना है। तो हमने एंटरिंग फ्लक्स निकाला है तो नेगेटिव आया है, लेकिन कर्व्ड सरफेस का लीविंग फ्लक्स है, लीविंग फ्लक्स की वजह से उसे पॉजिटिव लिख देना आप। तो मैग्नीट्यूड वाइज देखा जाए तो इसका फ्लक्स और इसका फ्लक्स सेम है, लेकिन यहां पे एंट्री हो रही है और यहां पे लीविंग हो रही है, तो इसको इसका नेगेटिव वैल्यू आएगा और इसका पॉजिटिव वैल्यू आएगा। बस इतना सही क्वेश्चन है। चिल्ड्रन, ये क्वेश्चन डिफिकल्ट है। इस क्वेश्चन में एक चार्ज है और चार्ज के सामने डिस्क है और आपसे पूछा गया है कि ये जो डिस्क है इससे कितना फ्लक्स पास हो रहा है। तो now children, this question becomes difficult. अब इस क्वेश्चन में हमें इंटीग्रेशन लगेगा। इंटीग्रेशन लगेगा क्योंकि ये चार्ज यहाँ पे है तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड एक्स डिस्टेंस पे डिपेंड करेगा, जबकि जैसे जैसे आप ऊपर ऊपर जाते जाओगे चार्ज से डिस्टेंस बढ़ता जाएगा। देखो ये डिस्टेंस कम है और ये डिस्टेंस ज़्यादा है, तो यहाँ जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो कम होगा, यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा और यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड कम। तो इलेक्ट्रिक फील्ड वेरिएबल है, ऐसी सिचुएशन में हमें इंटीग्रेशन की हेल्प लेनी पड़ती है। तो सबसे पहले क्या करूँगा मैं, छोटू आर डिस्टेंस आगे जाऊँगा। तो पहले छोटू आर डिस्टेंस में आगे चला गया। अब मैं थोड़ा सा और आगे जाऊँगा, वो थोड़ा सा डी आर होता है, तो मैं डी आर जितना और आगे जाऊँगा। तो ये थिकनेस कितनी ली है मैंने, डी आर, ठीक है, यहाँ इसको बाजू में लिख देता हूँ डी आर थिकनेस। और मैं एक रिंग सिलेक्ट करूँगा। तो अब मेरे पास एक रिंग आ गई है। चिल्ड्रन क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट है और नीट में तो एक्सपेक्टेड नहीं है ये क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चन, लेकिन जे डबल ई एडवांस में इस टाइप के बहुत क्वेश्चंस आते हैं। तो चिल्ड्रन मुझे एक रिंग मिल गई है। अब मैं क्यू की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड निकालूँगा। तो जो क्यू की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो कुछ इस तरीके का होगा। This will be the electric field due to Q at this point. Similarly मैं नीचे भी बना सकता हूं। ओके, now children इस इलेक्ट्रिक फील्ड को नाम दे देते हैं ई। अब इस एंगल का नाम देते हैं थीटा। तो अब मैं ई के टुकड़े कर सकता हूं, एक टुकड़ा इधर, एक टुकड़ा इधर। इस एक ही भी, ई के भी कंपोनेंट निकाल सकते हैं, एक कंपोनेंट इधर, एक कंपोनेंट इधर। ये एंगल थीटा हो जाएगा तो ये थीटा हो जाएगा, ये ई कॉस थीटा और ये E sine theta. Similarly E cos theta, E sine theta. Now children ये जो ई साइन थीटा कंपोनेंट है, अगर आप इसे ठीक से थ्री डी में इमेजिन करें, वीडियो में दिखाना बड़ा मुश्किल है, लेकिन ये डिस्क कुछ ऐसी रखी है, ओके, इसको थ्री डी में अगर मैं दिखाऊं, मान लेते हैं ये डिस्क है, ये डिस्क कुछ ऐसी रखी हुई है और चार्ज यहां पे है और इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ इस टाइप से हमें मिला है। इस इलेक्ट्रिक फील्ड के दो टुकड़े किए हैं, एक टुकड़े, एक टुकड़ा डिस्क के प्लेन में है और एक टुकड़ा डिस्क के परपेंडिकुलर है। जो ई कॉस थीटा है वो डिस्क के परपेंडिकुलर है और जो ई साइन थीटा है वो डिस्क के प्लेन में है। तो ई साइन थीटा कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा है इन फ्लक्स।
So the E sine theta is not contributing in flux. क्यों? क्योंकि जो ई साइन थीटा है वो इस डिस्क के प्लेन में है। ई साइन थीटा डिस्क के पैरेलल है। पैरेलल चीजें फ्लक्स को कंट्रीब्यूट नहीं करती, उसमें घुस नहीं रहा है E sine theta. E sine theta उसके पैरेलल है, जबकि ई कॉस थीटा देखो परपेंडिकुलर है। तो जो इस छोटे जो रिंग दिख रहा है, छोटू सा रिंग, इस छोटू से रिंग का छोटू सा फ्लक्स कितना होगा? इलेक्ट्रिक फील्ड इनटू एरिया। और कौन सा electric field? E cos theta. और चलिए इसका जो एरिया है उसको ए नहीं लिखेंगे, ये रिंग है ना, रिंग बहुत पतली सी है क्योंकि इसकी थिकनेस बहुत कम है, तो इसके एरिया को ए नहीं डी ए लिखेंगे। तो ये है वो छोटू सा फ्लक्स जो जनरेट होगा, जो क्रिएट होगा इस रिंग में। तो मुझे पूरा फ्लक्स निकालना है, पूरे इस, पूरे डिस्क का फ्लक्स निकालना है, तो मैं इंटीग्रेट करूँगा। तो the total flux of the disc is, अब इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है यहाँ पे चिल्ड्रन, ये एक्स है, ये छोटू आर है, तो बाय पाइथागोरस थ्योरम ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाय छोटू आर स्क्वायर इन रूट। तो अब इसकी वजह से यहाँ कितना इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, K Q by R square. R square क्या है यहाँ पे, X square plus R square into cos theta. देखो ये एंगल थीटा है तो कॉस थीटा मिल जाएगा। कॉस थीटा होता है एडजेसेंट, एडजेसेंट है एक्स अपॉन हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस ये है, इनटू डी ए। तो चिल्ड्रन जो फ्लक्स हो जाएगा, के कांस्टेंट बाहर निकाल लेते हैं, क्यू कांस्टेंट, एक्स कांस्टेंट, तो अंदर बचेगा, ये हो जाएगा, सॉरी आर स्क्वायर आना चाहिए, R square plus X square to the power three by two. अब चिल्ड्रन ये जो छोटू सा एरिया है डी ए, तो एरिया का क्या कंसेप्ट है? एरिया का कंसेप्ट है लेंथ लो उसे थिकनेस दे दो। एरिया का क्या कंसेप्ट होता है? लेंथ लो उसे थिकनेस दे दो। या अगर ये कंसेप्ट यूज नहीं करना तो मैं ये यहाँ पे एक छोटा सा एक कंसेप्ट दिखाता हूँ आपको। एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, नहीं sorry, I am really sorry, हम ये कंसेप्ट इस्तेमाल करेंगे कि ये जो छोटू सा एरिया होता है, कभी भी एरिया कैसे मिलता है? लेंथ को, यदि लेंथ को थिकनेस दे दी जाए तो हमें एक एरिया मिल जाता है। सपोज हमारे पास एक लाइन है, इस तरह की एक लाइन है, अगर उसे थिकनेस दे दूँ मैं तो एरिया मिलेगा। तो ये जो छोटू सा एरिया है, it is equals to length, length कितना है इसका? टू पाई आर, सर्कल है ना भाई, तो ये लेंथ है अगर मैं इस लेंथ को एक छोटी सी थिकनेस दे दूँ, छोटी सी थिकनेस मैंने कितना दिया है? डी आर, तो ये है एरिया। तो इस तरीके से आप कर सकते हो, या आपके पास एक दूसरा भी तरीका है, एरिया ऑफ सर्कल होता है पाई आर स्क्वायर. अगर आप डिफरेंशिएट करोगे तो D A equal to pi into R की जगह हो जाएगा टू आर डी आर। ये मैंने डिफरेंशिएट किया है, तो डिफरेंशिएशन से भी वही रिजल्ट मिलता है। लेकिन मुझे ये अप्रोच ज़्यादा अच्छा लगता है, ज़्यादा फिजिकल अप्रोच है ये। एरिया का कंसेप्ट है लेंथ को थिकनेस से मल्टीप्लाई कर दो, तो इसका जो लेंथ है वो टू पाई आर है, थिकनेस है डी आर। तो जो छोटू सा एरिया होगा उसे मैं लिख सकता हूँ लेंथ इंटू डी आर। और चिल्ड्रन ये जो छोटू सा आर है इसके लिमिट्स क्या है? ये यहाँ से लेके यहाँ तक जा सकता है ना, मैं इस, इस रिंग को यहाँ जीरो से लेके कैपिटल आर तक लेके जा सकता हूँ, तो ये इसकी लिमिट्स है। अब चिल्ड्रन मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन आएगा। Put R square plus X square as T. अब इसको डिफरेंशिएट करते हैं, आर स्क्वायर को डिफरेंशिएट करोगे तो two R D R, X square तो कांस्टेंट है, देखो एक्स कांस्टेंट है, यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कांस्टेंट है, एक्स को डिफरेंशिएट करोगे तो जीरो आ जाएगा, टी को डिफरेंशिएट करोगे तो डी टी आ जाएगा। तो टू आर डी आर की जगह डी टी लिख सकते हैं। और जब आर की वैल्यू जीरो होगी, देखो आर की वैल्यू जीरो से लेके कैपिटल आर है, इफ आर की वैल्यू हो गई जीरो तो टी की वैल्यू हो जाएगी एक्स स्क्वायर। यहाँ से देखो, यहाँ पे आर की वैल्यू जीरो डालो तो टी की वैल्यू हो गई एक्स स्क्वायर। और अगर आर की वैल्यू आप डाल देते हो कैपिटल आर, तो यहाँ पे टी की वैल्यू हो जाएगी capital R square plus X square. तो टी चेंज होगा, टी चेंज होगा एक्स स्क्वायर से लेके R square plus X square तक। चिल्ड्रन ये जो मैंने पूरी चीज यहाँ से लेके यहाँ तक जो पूरी चीज की है, ये आप मैथमेटिक्स में बहुत ही डेप्थ में पढ़ोगे। फिलहाल आपको लग रहा होगा कि ये क्या चल रहा है, ये तो आपके सर के ऊपर से जा रहा है। अगर आपको ऐसा लग रहा है तो आप क्या कीजिए, मैथमेटिक्स में इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन जब तक अच्छे से नहीं हो जाता तब तक आप बस याद रखिए कुछ ऐसा कुछ करना है। जब मैथ्स में आपका इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन हो जाएगा तब इस क्वेश्चन को आप रिविजिट करिएगा, उसके बाद आपको ये क्वेश्चन एकदम अच्छे से समझ में आ जाएगा। It's a very difficult question, no doubt, question बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है। खासकर ये जो मैथमेटिकल ऑपरेशंस हो रहे हैं ये काफी डिफिकल्ट है। फिजिक्स तो यहाँ पे खत्म हो चुका है, इस डायग्राम में फिजिक्स खत्म है, ये पूरा मैथ्स चल रहा है। तो अगर आपका मैथमेटिक्स में इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन बहुत अच्छे से नहीं हुआ है, ये लिमिट्स कैसे चेंज की है मैंने, ये डी ए डी आर ये सब क्या लिखा है, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो मैथ्स में जब तक इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन नहीं हो जाता तब तक आप इस, अ, वीडियो का बस रिजल्ट देख लीजिए, बस देख लीजिए क्या हो रहा है। मैथ्स में जब ये अच्छे से हो जाएगा कवर, एक बार फिर से इस क्वेश्चन को देखिएगा।
तो चिल्ड्रन, अब मैं इस फ्लक्स को फिर से लिखता हूँ। यहाँ पे छोटी सी जगह मैं आपको फिर से लिख के दिखाता हूँ, बाद में फिर से लिख के दिखाऊँगा आपको। तो फ्लक्स हो जाएगा के क्यू एक्स इंटीग्रल, अब जीरो से आर की जगह हमें एक्स स्क्वायर से लेके R square plus x square तक जाना है। ओके, फिर टू पाई आर, सॉरी, यहाँ पे टू आर डी आर को डी टी से रिप्लेस करना है, टू आर डी आर को डी टी से रिप्लेस करना है। पाई को बाहर ले आते हैं, पाई को बाहर ले आते हैं, तो बचेगा क्या? R square plus x square क्या है? T, T to the power three by two बचेगा। तो ये मैं आपको एक बार फिर से लिख के दिखाता हूँ। तो चिल्ड्रन, पिछला इक्वेशन मैंने आपको फिर से लिख के दिखाया। तो जो फ्लक्स होगा वो होगा के क्यू एक्स पाई। अब मैं इसको T to the power minus three by two लिख सकता हूँ, D T from x square to R square plus x square. Now children, अब मैं इसको इंटीग्रेट करता हूँ। इंटीग्रेशन करते वक्त पावर को एक बढ़ा देंगे, तो टी का अगर पावर एक बढ़ाएँगे तो T to the power minus half हो जाएगा, और जो पावर यहाँ आती है उसे रिपीट कर देते हैं from x square to R square plus x square. तो ये माइनस टू बन जाएगा, ऊपर जाएगा तो, तो हो जाएगा माइनस टू पाई के क्यू एक्स, ये टू ऊपर गया, बस मैंने इसको माइनस टू लिख दिया। अब इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ वन अपॉन रूट टी, तो ये हो जाएगा माइनस टू पाई के Q x one upon under root R square plus x square minus one upon under root x square. तो ये है फ्लक्स। अगर माइनस साइन को अंदर डाल दोगे तो जो फ्लक्स हो जाएगा वो हो जाएगा two pi K Q x one upon x minus one upon under root R square plus x square. चलिए मैं इस के का वैल्यू पुट कर देता हूँ, ये टू पाई का प्रॉब्लम थोड़ा कम हो जाएगा। के का वैल्यू होता है फोर पाई एप्सिलॉन not, तो ये पाई से पाई और ये वन से टू, तो आंसर आ जाएगा Q by two epsilon naught x into one by x minus one up, sorry one by x one by, तो प्योर मैथमेटिक्स कर रहा हूँ और कुछ नहीं चल रहा, बस मैथ्स चल रहा है। तो फाइनली मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ Q by two epsilon naught, x को अंदर घुसा देते हैं, एक्स बाई एक्स हो जाएगा one minus x upon तो children this is the final answer. रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, हो सकता है आपको ये क्वेश्चन समझ में ना आया हो, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं अगर ये क्वेश्चन समझ में ना आया हो तो। मैथ्स जब तक खत्म नहीं होता आपका, कॉलेज में, स्कूल में या क्लास में, जहां पे भी आप मैथ्स पढ़ रहे हो, उसमें जब तक इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन आपको बहुत अच्छे से नहीं आएगा तब तक ये क्वेश्चन आपका दिमाग खराब करता रहेगा।